राजस्थान के भीलवाड़ा शहर से एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। शहर के सुभाष नगर थाना क्षेत्र में अजमेर हाईवे पर नगर विकास न्यास के सामने दोस्त के साथ बीच सड़क पर खड़े होकर बात कर रहे युवक को निजी बस ने टक्कर मार दी। युवक बस के नीचे आ गया और करीब 20 फीट तक घसीटते हुए चला गया। टक्कर के बाद ड्राइवर भी भाग गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को अस्पताल पहुंचाया और परिजनों को सूचना दी। थाना प्रभारी पुष्पा कासोटिया ने बताया कि हादसे में शंभूगढ़ के कानपुरा गांव के रहने वाले बत्तीस साल के रामस्वरूप पुत्र छगन जाट की मौत हो गई। मृतक भीलवाड़ा में एक ऑटोमोबाइल कंपनी में मैनेजर था। युवक मंगलवार शाम को यूआईटी ऑफिस के पास सड़क पर अपने दोस्त से बात कर रहा था। दोस्त कार में बैठा था और वह सड़क पर खड़ा था। इस दौरान पीछे से एक तेज स्पीड में कंचन इंडिया कंपनी की बस आई और टक्कर मार दी। इसके बाद भी बस ने रोका नहीं और करीब 20 फीट तक युवक को घसीटते हुए ले गया। युवक ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। हादसे के बाद ड्राइवर भी मौके से बस छोड़कर भाग गया। बस प्रोसेस हाउस में श्रमिकों को लाने और ले जाने के लिए लगी हुई थी। पुलिस ने बस को कब्जे में लिया है और ड्राइवर की तलाश की जा रही है। पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया। घटना का सीसीटीवी फुटेज सामने आने के बाद ये भी सामने आ गया है कि मामले में जहां बस ड्राइवर की लापरवाही रही तो बड़ी लापरवाही बीच सड़क पर वाहन खड़े कर कर बातचीत कर रहे युवक की भी थी। वह अपने परिचित के साथ सड़क के बीच में खड़ा होकर बातचीत कर रहा था। इसी दौरान तेज रफ्तार बस चालक ने उसे कुचल दिया और लापरवाही के चलते युवक को अपनी जान गंवानी पड़ी। हालांकि पुलिस इस पूरे मामले की जांच में जुटी है। वहीं फरार चल रहे चालक की भी तलाश की जा रही है।
ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज़ देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।